हेलो फ्रेंड्स, मैं राकेश कुमार अपने Rakesh mathematics 000 YouTube channel पर आपका स्वागत करता हूं। आज हम samantar sredi AP से संबंधित प्रश्नों को कवर करेंगे। हमारा पहला प्रश्न है AP 2, 4, 6, 8 का कौन सा पद 120 है। तो यहाँ हल करते हैं। यहाँ ए का वैल्यू जो होगा वो सबसे पहला पद होगा, तो 2 हो गया। हम यहाँ डी का वैल्यू निकालेंगे तो डी का वैल्यू होता है दूसरा पद में से पहला पद को घटाना, जिसको हम लोग लिखते हैं a2 minus a1। तो यहाँ a2 का वैल्यू हुआ 4 और a1 का माइनस वैल्यू हुआ 2, 4 में से 2 घटाने पर 2 आया। इसके बाद हम देखते हैं क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि कौन सा पद 120 होगा, यानी n का मान निकालना है। और कौन सा पद 120 होगा, 120 पद होगा, यानी हमको an दिया हुआ है 120, n को ही Tn भी लिखा जाता है। तो क्वेश्चन हम हल करते हैं कि an equal to 120 और n का निकालने का फॉर्मूला होता है कि a plus n minus 1 into d equal to 120। A का वैल्यू अगर रखते हैं हम यहाँ 2 प्लस n minus 1 और d का वैल्यू है 2 इक्वल टू 120। यहाँ 2 प्लस में है तो बराबर के वो साइड जाने पर माइनस में हो जाएगा और कोई संख्या बराबर की तरह प्लस में तो हो जाएगा माइनस में होगा। तो n minus 1 into 2 equal to 120 minus 2, तो 120 में से हम 2 घटाएंगे तो 118, यानी n minus 1 into 2 equal to 118। 2 इधर गुना में है तो इधर के भाग में होगा, n minus 1 equal to 118 by 2, 2 से ही कटेगा आ जाएगा 59, 59। तो n minus 1 equal to 59, n equal to 59 plus 1, n का वैल्यू हुआ 60। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि 2, 4, 6, 8 का 60वां पद 120 होगा। यहाँ हम दूसरा पद देखते हैं। यदि किसी AP में 8वां पद 31 है तथा 11वां पद 43 है तो 17वां पद निकालें। इस प्रकार के क्वेश्चन को हम लोग हल किस प्रकार करेंगे ये देखते हैं। चूँकि दिया हुआ है कि 8वां पद 31 है, यानी कि A8 equal to 31, तो A8 को लिख सकते हैं हम a plus 7d यानी 7d equal to 31। ये समीकरण हो गया 1। दूसरा में पुनः दिया हुआ है कि इसका A11 यानी 11वां पद दिया हुआ है 43, तो A11 को हम लोग लिख सकते हैं a plus 10d equal to 43। इसको हम मानते हैं समीकरण 2। तो यहाँ देखते हैं अब इसका हल हम लोग दो चर वाले रैखिक समीकरण के तरीका से करेंगे। तो हम देखते हैं यहाँ की क्या इसका कोई पद बराबर है। तो हम देखते हैं कि पहला पद जो a है, a और a बराबर है और a के पहले जो संख्या है वो प्लस है और a इस a के पहले भी प्लस है। तो क्या करेंगे हम समीकरण 1 में से समीकरण 2 को घटा देंगे। तो a plus 7d equal to 31, a plus 10d equal to 43। यहाँ घटाया जा रहा है तो इसके पहले प्लस हो तो माइनस, यहाँ प्लस है तो माइनस और यहाँ भी प्लस है तो माइनस, तो ये पद कट गया। अब 7d में से 10d को घटाने पर -3d आया और -43 में से 31 को घटाने पर -12 आया। तो यहाँ -3 गुना में है तो इधर आके भाग में होगा, तो d equal to -12 बटा -3, ये माइनस माइनस प्लस हो गया, 3 1 कम 3 3 चौक 12, यहाँ से d का वैल्यू निकला 4। अब हम a का वैल्यू निकालते हैं। समीकरण 1 में d का मान रखने पर, समीकरण 1 लेते हैं। समीकरण 1 है कि a plus 7d equal to 31। तो यहाँ हम d का वैल्यू रखते हैं तो a plus 7 और d का वैल्यू 4, तो यहाँ 4 रखते हैं इक्वल टू 31, तो a plus 28d equal to 31, तो a equal to 31 minus 28, a का वैल्यू आ गया 3। अब चूंकि क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि 17वां पद क्या होगा, यानी हमको निकालना है कि a17 क्या होगा। तो a17 को हम लोग लिख सकते हैं, a17 को लिख सकते हैं a plus 16d। तो a का वैल्यू हम लोग निकाले 3, तो a का वैल्यू लिखते हैं 3 प्लस 16 गुना d का वैल्यू लिखते हैं 4। तो 3 प्लस 16 में 4 से गुना करेंगे तो 48 और 48 और 3 51, सॉरी 16 में 4 से गुना करने पर 16 चौका 64 आएगा और 64 में 3 जोड़ने पर 67 आएगा। यहाँ गलती हो गया था गुना करने में कि 16 में 4 से गुना करने पर 16 चौका 64 और ये प्लस 3, तो 64 और 3 67। इस प्रकार से 17वां पद जो होगा वो 67 होगा। तीसरा प्रश्न देखते हैं कि AP 3 8 13 18 का 25वां पद क्या होगा। ये सबसे शुरुआती क्वेश्चन है, बहुत हल्का है, अगर ध्यान से देखेंगे तो समझ में आ जाएगा। तो यहाँ देख रहे हैं 25वां पद निकालने के लिए हमको पहले a चाहिए, तो a equal to है 3, d का वैल्यू होता है दूसरा पद में से पहला पद को घटाना, यानी a2 minus a1। तो a2 यहाँ है 8 माइनस a1 है 3, 8 में से 3 घटाने पर आया 5। और 25वां पद पूछा जा रहा है तो n equal to हुआ 25। अब हम निकालते हैं 25वां पद निकालना है तो a निकालने का फॉर्मूला होता है a plus n minus 1 into d। A 25 निकालना है हमको, a का वैल्यू हुआ 3 प्लस n का वैल्यू हुआ 25 माइनस 1, d का वैल्यू हुआ 5, 3 प्लस 25 में से 1 घटाने पर 24 गुना 5, 3 प्लस 24 में 5 से गुना करेंगे तो आएगा 120, 120 में 3 जोड़ने पर 123, तो हमारा 25वां पद जो होगा वो 123 होगा।